ओम शान्ती आज की मुरली है 8-6-73 की अव्यक्त मुरली सर्व स्रेश्ट शक्ति परखने की शक्ति सर्व शक्तियां भरने वाले सर्व शक्तिवान शिव बाबा बोले सर्व शक्तियों में से विशेश शक्ति को जानते हो अपने को मास्टर सर्वशक्तिवान तो समझते हो न Parks and form, सर्वशक्तियों में से सर्वश्रेष्ट शक्ति कौन सी है जैसे पढ़ाई में अनेक सब्जेक्ट्स होते हैं लेकिन उन में से एक विशेश होता है वैसे ही सर्व शक्तियां आवशक तो हैं लेकिन इन शक्तियों में से सभी से श्रेष्ट शक्ती कौन सी है जो आवशक है जिसके बिगेर महारथी वा महावीर बनना मुश्किल है है तो सभी आवशक एक का दूसरे से संबन्ध है लेकिन फिर भी नंबर वन जो सर्व शक्तियों को नजदीक लाने वाली है वह कौन सी है बाबा कहते परखने की शक्ति Self-Realization Self-Realization करना भी परखने की शक्ति है Self-Realization का अर्थ ही है अपने आपको परखना व जानना पहले बाप को परखेंगे तब जानेंगे या पहचान सकेंगे और जब पहचानेंगे तम बाप के समीप वा समान बन सकेंगे परखने की शक्ति है नंबर वन परखना जिसको कॉमन शब्दों में पहचानना कहते है बाबा कहते हैं पहले पहले ज्ञान का आधार ही है बाप को पहचानना अर्थात परखना कि ये बाप का कर्तव्य चल रहा है पहले परखने की शक्ति आवशक है परखने की शक्ति को Knowledgeful की स्टेज कहते हैं इस मुरली का सार है परखने की शक्ति के बगेर महारती बनना मुश्किल है दूसरा Self-Realization करना भी परखने की शक्ति है Self-Realization का अर्थ ही है अपने आपको परखना वा जानना पहले बाप को परखेंगे तब जानेंगे या पहचान सकेंगे और जब पहचानेंगे तब बाप के समीप वा समान बन सकेंगे तीसरा परखने की शक्ति का विस्तार क्या है और उससे प्राप्ति क्या होती है इस विशे पर आपस में रूरिहान कर सकते हो इससे खेल खेल में आत्माओं की समीपता का मेल होता है जब अंत में सभी बातों में एक दूसरे के समीप हो जाते मेल हो जाता तब दाने से दाना मिल माला बनती है अच्छा, ओम शांती